Hi guys, welcome to Edu ketan. Guys कैसे हैं आप लोग? गाइस करंट अफेयर का जो BPSC 66TH MAINS के लिए जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक था, जिसका मैंने आप लोगों को लिस्ट प्रोवाइड करवाया था, उस लिस्ट के अनुसार मैंने आज पहला टॉपिक का, मैं पहला टॉपिक कवर अप करने जा रहा हूँ। और लिस्ट में जितने भी टॉपिक हैं उस सारे टॉपिक को मैं एक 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 करके कवर अप कर लूँगा। और दूसरी बात एक चीज़ और कि जो टॉपिक्स कुछ छूट रहा है या फिर जिन टॉपिक्स पे वीडियोस बनाना है तो आप लोग कमेंट में मेंशन कीजिएगा, मैं उसको भी कवर अप करूँगा, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि जिसमें मैं बनाऊँगा या फिर जितना मुझे समझ में आ रहा है वही सही होगा। हो सकता है आप लोगों को भी कुछ पता हो ज़्यादा, या फिर आप लोगों का भी कुछ अनुभव हो मेंस को लेकर, तो वो अनुभव भी शेयर कीजिएगा, उसको भी मैं कोशिश करूँगा कि आप तक उसका वीडियो पहुँचाऊँ। और दूसरी बात फ्रेंड्स ये है कि जो चीज़ मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ ना, I think उससे ज़्यादा करने की आपको ज़रूरत नहीं है अगर इससे क्वेश्चन आता है करंट से तो, क्योंकि फ्रेंड्स ऑलरेडी ये 5-6 पेज का नोट्स होता है, ऑलरेडी हर एक जगह से आप कलेक्ट करो या फिर उसको नोट्स के फॉर्मेट्स में लिखो, उसके बाद मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। आप आंसर्स को लिखोगे ना फ्रेंड्स, तो अभी आप मैं जब वीडियो भी बना रहा हूँ आपके सामने, तो जब आप ये वीडियो सुनने बैठोगे तो आप पेन और पेपर लेकर पास में बैठना, और हो सके जो मैं बोलूँ उसको भी नोट डाउन करना, क्योंकि इतना अधिक कंटेंट को पीपीटी में डालकर वीडियो प्रोड्यूस करना पॉसिबल नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि टाइम भी ज़्यादा लगेगा और फिर ऐसा लगेगा कि एक तरह से मैं किताब पढ़ रहा हूँ, आप लोग सुन रहे हैं। और दूसरी बात फ्रेंड्स, उतना अत्यधिक समय भी नहीं है, क्योंकि एक दिन में 4-5 वीडियोस बनाने होते हैं और भी एक्स्ट्रा काम होता है फ्रेंड्स, उसको भी मुझे कंटिन्यू करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊँ और सारा टॉपिक कवर करवा, कवर अप करवा दूंगा करेंट्स का, और जीएस पेपर 1 का करवा दूंगा, उसका भी सीरीज चल रहा होगा, चल रहा है। आप लोग चैनल के जो प्लेलिस्ट है उस पर जाइए, BPSC MAINS करके मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, उसमें उसका जीएस 1 का टॉपिक कवर अप किया जा रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स जीएस 2 का भी जो पॉलिटी का सेक्शंस होगा उसको भी कवर अप करवाऊंगा। उसके अलावा जो भी हो सकेगा, जितने भी इंपॉर्टेंट मेंस के प्रोस्पेक्टिव से होगा, मैं उस सारे को कवर अप करूंगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलते हैं इस वीडियो में। प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग कमेंट्स में मुझे थोड़ा मोटिवेट किया करो, तभी मैं बना पाऊंगा वीडियो। अंदर से मोटिवेशन नहीं आता, आप लोग मोटिवेट करोगे ना तभी हो पाएगा। होता है ना कभी कभी कि विद्यार्थी रॉकेट की तरह होता है या फिर टीचर्स भी रॉकेट की तरह होता है, तो रॉकेट में जब तक फ्यूल होता है तब तक वो फायर करता है, फ्यूल खत्म हो गया ना तो फायर करना बंद कर देता है। और तो ये मोटिवेशन जो होता है ना फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स या टीचर्स के लिए फायर की तरह होता है। अगर आप मोटिवेट करोगे तो फिर मैं एग्जॉस्ट करूँगा, फिर फायर करूँगा, बैक फायर करूँगा, और फिर अच्छा भी लगेगा कि चलो ठीक है भैया, अब आप लोगों का डिमांड है या फिर आप लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं काम को, तो मैं वीडियो बनाऊँगा। प्लीज़ फ्रेंड्स जो भी हो, जैसा भी फीडबैक हो, आप कमेंट्स में ज़रूर लिखना, चाहे वो अगर अच्छा भी ना लगे तो भी लिखना कि आप इंप्रूवमेंट कर लो, और मैं कोशिश करूँगा इंप्रूव करने का। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। आज मैं FARM'S BILL के बारे में लेकर आया। FARM'S BILL जो फ्रेंड्स आपको पता है कि जून से लेकर अभी जनवरी हो गया, लगभग 5-6 महीने से ये फार्मर्स का स्ट्राइक चल रहा है। कुछ दिन पहले फार्मर्स पंजाब और हरियाणा में ये स्ट्राइक कर रहे थे। तो हाँ सरकार की ध्यान नहीं गई है, फिर अन्य लोगों का भी ध्यान नहीं गया, पब्लिक को भी पता नहीं था कि फार्म्स का स्ट्राइक हो रहा है। तो पब्लिक के ध्यान को आकर्षित करने के मकसद कह सकते हैं या फिर सरकार को अपनी ओर ध्यान आकर्षित करवाने का मकसद कह सकते हैं, उस वजह से वो लोग दिल्ली के आसपास आए, जिस वजह से मीडिया का भी कवरेज बढ़ा, लोगों का भी अटेंशन गया, सरकार का भी अटेंशन गया कि फार्मर्स के साथ जाति हो रहा है या फिर फार्मर्स को, फार्मर्स की जो बिल में जो कंटेंट, जो बिल पास किया गया वो बिल सही नहीं है एग्रीकल्चर्स के लिए या फिर फार्मर्स के लिए। तो उसमें क्या बदलाव होना चाहिए या फिर बिल्स का प्रोविजंस क्या है, कौन-कौन से बिल हैं, फार्मर्स का क्या इश्यूज है, उसके अंदर इंटेंडेड बेनिफिट्स क्या छुपा हुआ है, मतलब बिल के अंदर क्या-क्या बेनिफिट छुपा हुआ, या फिर सरकार का आगे क्या वे फॉरवर्ड करना चाहिए, और फाइनली कंक्लूजन। ओके फ्रेंड्स, ये पाँच टॉपिक्स पे हम बात करेंगे और यही चीज़ को आप आंसर्स में इसी तरह से आपको लिखना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं फार्म, और मैं थोड़ा सा पीछे का बैकग्राउंड बता, बता देता हूँ कि फ्रेंड्स फार्म बिल तीन बिल थे, जो तीनों बिल अलग-अलग मकसद के लिए पास किए गए थे। पहले ऑर्डिनेंसेज पास किया गया था जून में कोविड के दौरान। तो ऑर्डिनेंसेज जब मानसून सेशन जब शुरू हुआ फ्रेंड्स, तो बिल को ऑर्डिनेंसेज को मतलब पास करवा कर बिल बना दिया गया। आपको पता होगा ना कि फ्रेंड्स ऑर्डिनेंसेज जो पास होती है ना, वो पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट्स के द्वारा ऑर्डिनेंसेज पास की जाती है। जब दो में से किस कोई एक सेशन, पार्लियामेंट के दो हाउस होते हैं, होते हैं ना, होते हैं ना फ्रेंड्स, पार्लियामेंट में कितने हाउस होते हैं? दो हाउस, लोकसभा और राज्यसभा। दोनों में से कोई अगर एक हाउस मतलब सेशन में है या फिर पार्लियामेंट में वर्क कर रही है या फिर दोनों वर्क नहीं कर रही है, तो उस कंडीशन में पार्लियामेंट प्रेसिडेंट्स ऑर्डिनेंसेस पास करती है। ओके फ्रेंड्स, ऑर्डिनेंसेस पास करती है। तो ऑर्डिनेंसेस पास करवाई गई थी और उसके बाद जब मानसून सेशन शुरू हुआ सितंबर में, तो उसको फिर बिल में कन्वर्ट कर दिया गया था। ये इशूज़ था जिस वजह से फार्मर्स के बीच में आक्रोश है या फिर एक तरह से कह सकते हैं दिक्कतें हैं, फार्म्स अपनी डिमांड्स को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। अब शुरू करते हैं फ्रेंड्स, बिल में क्या-क्या प्रोविजंस है उसको देखते हैं। फ्रेंड्स टॉपिक क्या कवर अप करेंगे उसको देखते हैं फ्रेंड्स। ओके, इंट्रोडक्शन से अबाउट बिल कवर अप करेंगे, थोड़ा कलम को छोटा करते हैं फिर बात करेंगे ताकि चीज़ों को बारीक से देखा जा सकता है। उसके बाद intended benefits associated with this bills, मतलब कौन सा बेनिफिट्स इस, मतलब क्या बिल का जो इंटेंशंस था कुछ बेनिफिट्स प्रोवाइड करवाने के लिए, वो इंटेंशंस को हम लोग देखेंगे। उसके बाद फार्मर्स के द्वारा जो इश्यूज रेज किया जा रहा है कि भैया मेरे साथ जाती हुआ है, फिर बिल में ये दिक्कत है वो दिक्कत है, तो उस पर भी हम थोड़ा सा चर्चा करेंगे फ्रेंड्स। ओके, उसके बाद वे फॉरवर्ड देखेंगे कि फिर सरकार को आगे क्या करना चाहिए, फिर फार्मर को क्या आगे करना चाहिए। उसके बाद कंक्लूजन देखेंगे, उसके बाद मेरा डिस्कशन खत्म हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। अब इंट्रोडक्शंस में फ्रेंड्स है क्या, आपको मैंने इंट्रोडक्शंस बता ही दिया कि जून में जो सरकार ने ऑर्डिनेंसेस लेकर आई, उसी को ऑर्डिनेंसेस को रिप्लेस करके सितंबर में वो बिल पास कर दी। क्या कर दी? बिल पास कर दी। और ये बिल जो थी ना फ्रेंड्स, बिल पास करने का मेन मकसद था कि जो फार्म्स लॉज था या फिर एक तरह से कह सकते हैं फार्मल्स फार्म जो एग्रीकल्चर ट्रेडिंग सिस्टम है या फिर एपीएमसी मंडीज है या फिर स्टॉक लिमिट्स है एसेंशियल कॉमोडिटीज कमोडिटीज़ का, या फिर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का, या एफपीओ फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस का, ये सब के प्रावधान में कुछ ना कुछ बदलाव हुआ या फिर कुछ लेकर आ गया, आया गया। अब क्या मकसद था बिल पास करने का friends? This bill in envisage to bring some changes in some this key aspects of the farm economy. अब क्या था, ट्रेड एग्रीकल्चर कमोडिटीज जो था फ्रेंड्स, उसमें कुछ बदलाव लाने के बारे में सोच रहे थे। प्राइस इंश्योरेंस वगैरह जो था उसमें बदलाव लाने के बारे में सोच रहे थे। फार्म सर्विस बिल्डिंग कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में थोड़ा बदलाव लाने के बारे में हो रही थी बातें। Stock limits for essential commodities जो था उसमें बदलाव लाने की बातें हो रही थी, होगी, हुई है। ओके ओके फ्रेंड्स, ये सब चीज़ें थी जिसके बारे में बात की गई। अब ये कहा जा रहा है कि जो बिल है ना फ्रेंड्स, वो एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम में मतलब जो रेस्ट्रिक्शंस था स्टॉक होल्डिंग का या फिर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे, उसको हटा दिया। ओके, जो स्टॉक होल्डिंग का रेस्ट्रिक्शंस था कि एसेंशियल कमोडिटीज़ को इतना ही स्टॉक करेंगे, उन सब चीज़ों को हटाया। उसके बाद जो एपीएमसी मंडीज़ था, एपी, एपीएमसी मंडीज़ के ही अंदर आपको ट्रेडिंग करना है या फिर फार्म प्रोड्यूस बेचना है, उन चीज़ों को भी हटाया है, हटाया है। आप एपीएमसी के अलावा भी बाहर अपने प्रोड्यूस को बेच सकते हैं, ये सब प्रावधान लेकर आया। ओके फ्रेंड्स, ये कहा, कह रहा है। और creating trading free from the middle man, जो मिडिल मैन होता था फ्रेंड्स, आड़तिया बोलते हैं उसको, मिडिल मैन को आढ़त होता है ना, आढ़त, आढ़त उसको आढ़ती बोलते हैं, आढ़ती, आढ़ती मतलब एक तरह से कह सकते हैं आढ़त में जो सामान बेचने जाते हैं तो आढ़ती, आढ़तिया होता है फ्रेंड्स, वो मिडिल मैन आढ़तिया का ही काम करता था। और वो आढ़तिया ही जो आप एपीएमसी मंडी में जाते थे तो आढ़तिया के थ्रू ही सामान बेचा जाता था। इस आढ़तिया सिस्टम्स को ख़त्म करने का कोशिश किया है सरकार। क्या किया है फ्रेंड्स, इस बिल के माध्यम से आढ़तिया सिस्टम को ख़त्म करने का कोशिश किया है फ्रेंड्स। ओके, अब देखते हैं फ्रेंड्स, ये जो तीन बिल है फ्रेंड्स, ये कौन सा बिल है फ्रेंड्स, तीन बिल है। अब इंट्रोडक्शंस में तीन बिल को भी हम मेंशन कर सकते हैं, और ये तीन बिल कौन कौन सा है उसको हमने नाम लिखा है, उसको मेंशन किया, आप थोड़ा सा देख लीजिए। पहला बिल है फ्रेंड्स, फर्स्ट बिल जो है the farmers produce trade and commerce promotion and facilitations bill 2020। क्या है पहला बिल? फार्मर प्रोड्यूस, किसके बारे में बात किया जाएगा? जो फार्मर का प्रोड्यूस होगा उसके ट्रेडिंग के बारे में और कॉमर्स के बारे में क्या बात किया जाएगा? फार्मर्स का जो प्रोड्यूस होगा उसके ट्रेडिंग और कॉमर्स के बारे में, उसको प्रमोट करने के बारे में और उसको फैसिलिटेट करने के बारे में इस बिल में चर्चा की गई है, ध्यान रखिएगा। पहला बिल क्या है friends? Farmers produce and trade bill, bill को याद कर लीजिए आप लोग, farmers produce trade and commerce promotion and facilitations bill 2020। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, आगे जो बिल है फ्रेंड्स, आगे भी दो, तीन बिल है टोटल फ्रेंड्स। दूसरा बिल है फ्रेंड्स, सेकंड बिल है the farmers empowerment and protection agreement of price insurance. जो एमएसपी की बात की जाती है उसके बारे में दूसरा बिल में कुछ अमेंडमेंट्स की बात चल रही है। ओके फ्रेंड्स, अब तीसरा बिल जो एसेंशियल कमोडिटीज़ जो फ्रेंड्स है, अब एसेंशियल कमोडिटीज़ जो थी जिसके स्टॉक पाइलिंग या फिर स्टॉक्स पे लिमिट लगाया जाता था, अब उस लिमिट्स को हटाया गया है ताकि फार्मर्स कुछ सामान को स्टॉक्स कर कर सकते हैं। क्योंकि अब फ्रेंड्स इंडिया में जो है ना, अब भूखमरी जैसी समस्या नहीं है। ठीक है, सरकार के नज़र में भूखमरी जैसी समस्या नहीं है, लेकिन आज भी कहीं गांव में भूख के वजह से लोग मर रहे हैं, लेकिन पहले जैसी सिचुएशन नहीं है। जब 1962 या फिर सेवेंटीज़ के आसपास हुआ करता था, जब हमारे प्रधानमंत्री लाल बहादुर लाल बहादुर शास्त्री जी थे, जब ग्रीन रिवोल्यूशन इंडिया में आए थे, उस समय हमारे पास दिक्कतें थी। जब हमारा युद्ध चाइना के साथ 1962 में शुरू हो गया था तो उस समय हमारे पास अनाज भी नहीं था और शास्त्री जी शास्त्री शास्त्री जी हमारे प्रधानमंत्री थे और अमेरिका भी गेहूं देने से मना कर दिया था। उस केस में प्रधानमंत्री शास्त्री जी ने नारा लेकर आया जय जवान जय किसान का। उसी समय नारा दिया गया जय जवान जय किसान का। जय जवान मीन्स मतलब हमारे साथ जो चाइना चाइना युद्ध कर रहा है उसको भी जवाब देना है, और जय किसान मीन्स मतलब हमें अब अपने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे इंडिपेंडेंट भी होना है, मुझे अब एग्री एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे इंडिपेंडेंट भी होना है। चलो ठीक है, अमेरिका गेहूं देने से मना कर दिया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हम कोशिश करेंगे, हम कोशिश करेंगे और अच्छे हाई यील्डिंग सीड्स के मदद से, फर्टिलाइजर्स के मदद से, साइंटिस्ट के मदद से, या फिर उसी समय मैक्सिको से बीज मंगाया था गया था फ्रेंड्स और उसको बोआ बोआ गया था। तो फिर ये सब चीज़ें हैं, उसी वजह से ये बोला गया है कि इस बिल में एसेंशियल अब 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 लेकिन ऐसी कंडीशंस नहीं है जिसकी वजह से किसान को बोला गया है कि जो एसेंशियल कमोडिटीज़ है तो अगर आप चाहे तो उसको स्टॉक कर सकते हैं, उसी पे चर्चा किया गया है तीसरा बिल में। अब देखिए फ्रेंड्स, बिल के अंदर कुछ इंटेंडेड बेनिफिट्स है। बिल जो पास किया है सरकार तो उसके अंदर कुछ ना कुछ तो उसका बेनिफिट्स या इंटेंशन होगा, तभी तो पास किया गया ना। बिना बेनिफिट्स के तो बिल पास नहीं किया जाएगा ना फ्रेंड्स। इसलिए अब इस बिल का कुछ इंटेंडेड बेनिफिट्स है कि जो एग्रीकल्चरल ट्रेड जो होगा, जो मिडिल मैन आड़तिया जो होगा एपीएमसी मंडीज का, ओके, जो मिडिल मैन आड़तिया जो होगा एपीसी मंडी का, एपी एपीएमसी मंडी में, देखिए एपीसी एपीएमसी का मतलब हो जाता है friends full form agriculture produce market committee. क्या हो जाएगा friends? Agriculture produce market committee. ध्यान रखिएगा, आप लोग पेन और पेपर लेकर बैठिए और नोट डाउन करते नोट डाउन करते चलिए। Agriculture produce market committee, okay, market committee APMC का फुल फॉर्म हो जाता है। तो इस बिल के तहत यही इंटेंडेड बेनिफिट्स है कि जो मिडिल मैन आड़तिया है ना उसको हटाया। दूसरी बात जो एपीएमसी का है ना, तो अब सरकार ऐसा प्रावधान बनाया है कि किसान को जरूरत नहीं है, जरूरी नहीं है कि वो एपीएमसी में ही बेचे, एपीएमसी रहेगा। सरकार का कहना है एपीएमसी रहेगा, लेकिन it is not mandatory to sell their produce in AP APMC mandi. मतलब ये जरूरी नहीं है कि किसान अपना प्रोड्यूस जो है एपीएमसी मंडी में बेचे, वो चाहे तो बाहर भी बेचे, ओके, वो चाहे तो बाहर भी बेच दे, क्योंकि एपीएमसी मंडीज में फ्रेंड्स प्रोड्यूस बेचने के लिए या फिर अपना जो फसल बेचने के लिए वहाँ टैक्स देना पड़ता है। क्या देना पड़ता है? टैक्स देना पड़ता है। अब टैक्स देना पड़ता है, आड़तिया भी एक तरह से ट्रेडिंग कार्टेल्स बना लेते हैं वो लोग, आपस में बातचीत करके, बहुत आड़तिया होते हैं, बातचीत करके कार्टेल्स बना लेते हैं और जिसकी वजह से वो वहाँ मतलब वो सरकार का ही नियम है कि कुछ दो परसेंट, चार परसेंट, छः परसेंट टैक्स आपको देना पड़ेगा। उसकी बाद, उसके बाद फ्रेंड्स जो एपीएमसी जो मंडीज होता है ना फ्रेंड्स, वो फार्म्स के लोकेशन से थोड़ा दूर दूर भी होता है। हर एक जिला में एपीएमसी मंडीज नहीं होता है, अभी तक तो फिलहाल नहीं है हर एक डिस्ट्रिक्ट में एपीएमसी मंडी, जिसकी वजह से फ्रेंड्स एपीएमसी मंडीज का लोकेशंस क्या होता है आप लोगों को पता होगा ना, बाजार समिति टाइप का, वही एपीएमसी मंडीज लगाया जाता है, समझ गए फ्रेंड्स। तो हर एक जिला में एपीएमसी मंडी नहीं था, तो इस वजह से सरकार ने ऐसा बताया कि भैया किसान को तो दूर दूर जिला में ले जाना पड़ता है या फिर दूसरे दूसरे जगह बेचना पड़ता है, या फिर सरकार मतलब किसान जो है उनको फ्रेटिंग चार्ज मतलब ट्रैक्टर से भी, या फिर सभी किसान के पास तो खुद का ट्रैक्टर होता नहीं है, जो छोटे किसान हैं, मंझले किसान हैं, या फिर ऐसे मतलब भारत में तो सब मैक्सिमम किसान तो छोटे किसान हैं ना, स्मॉल फार्मर्स है फ्रेंड्स, तो उसके वजह से उसको दिक्कतें होती है, जो तो वो लोग वहाँ तक पहुँच नहीं पाते हैं, जिसके वजह से उनको ऐसे भी मतलब आड़तिया के यहाँ सामान बेचना पड़ता है या फिर उनको वहाँ जाकर कुछ बेनिफिट्स नहीं हो पाता है, तो इस वजह से वो चाहे तो एपीएमसी के बाहर भी सामान बेच सकता है फ्रेंड्स। इस बिल में इसका ये प्रावधान था। अब कुछ आ, मतलब और चीज़ भी है इसमें इंटेंडेड बेनिफिट्स कि अब स्टॉक होल्डिंग लिमिट जो था फ्रेंड्स और कब्स ऑन इंटर स्टेट, मतलब अब जो स्टॉक होल्डिंग मतलब अब सामान आप जितना चाहे रख सकते हैं। दूसरी बात इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट ट्रेड, मतलब स्टेट के अंदर और एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रेड आप सामान को चाहे तो बेच सकते हैं। क्या करते हैं, क्या कर सकते हैं, एक मंडी से लेकर दूसरे मंडी में भी जाकर बेच सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, यहाँ मतलब समझिए कोई बिहार का है तो उत्तर प्रदेश जाकर बेच सकता है, या फिर कोई उत्तर प्रदेश का है तो पंजाब में जाकर बेच सकता है, कोई हरियाणा का है तो राजस्थान में जाकर बेच सक-, बेच सकता है। इस प्रकार की व्यवस्थाएं की गई थी, की गई है इस बिल में कि इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, ताकि जिसकी वजह से जहां जो ज़्यादा फायदा हो रहा है वहां जाकर अपना सामान बेचिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरा चीज़ था फ्रेंड्स, ये बिल जो था ना, creation of farmer produce organisation FPO, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, क्या फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन। अब एफपीओ क्या होता है फ्रेंड्स, ये एक ग्रुप ऑफ फार्मर्स होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, एक ग्रुप ऑफ फार्मर्स होता है, और एक तरह से कह सकते हैं कि जो छोटे-छोटे स्मॉल फार्मर्स का ग्रुप होता है और इनको मदद किया जाता है। मदद बेस मतलब जैसे कि अब ये सब ग्रुप मिलकर एक तरह से जो टेक्निकल सामान है या फिर कह सकते हैं मैकेनाइजेशन, जो फार्म एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर का मैकेनाइजेशन के लिए जैसे ट्रैक्टर या फिर कोई भी सामान अगर मिल रहा है, तो ये सब छोटे-छोटे फार्मर्स अगर इंडिपेंडेंटली खरीदना चाहेंगे या फिर व्यवस्था करना चाहेंगे तो नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए इनको F O, F B O बनाया गया है कि आप चाहे तो एक फार्मर ऑर्गेनाइजेशन से मिलकर सामान खरीदे और फिर उसको कॉमन इस्तेमाल किया जाए, तो इस वजह से आप लोगों के ऊपर बर्डन कम पड़ सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये एफपीओ का मतलब यही होता है, creation of farmer produce organisation, एक प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है on large scale creating contract farmer. और दूसरा प्रावधान है फ्रेंड, फ्रेंड्स की कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का। अब देखिए कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, फार्मिंग है जो ना फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, लेकिन अब पता नहीं कुछ लोगों को इसका मीनिंग समझ में नहीं है तो अलग बात है। अब कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से कर क्या सकते हैं कि अगर सपोज that कि आपको मतलब आप किसान हो और आप मतलब पाँच एकड़ में आलू लगाते हो, पाँच एकड़ में आलू लगाते हो और कोई पिज्ज़ा या फिर बर्गर बनाता है, सपोज मैकडोनाल्ड्स की ले लो या फिर कैप्सी ले लो, उस कंपनी को आलू चाहिए, या फिर ये बीका बीका जो बीकानेर वाला चिप्स है वो चिप्स बनाने के लिए आपसे आलू का कॉन्टैक्ट करता है। उसको है कि चलो ठीक है मुझे इस क्वालिटी का आलू चाहिए, अब मुझे आलू दे दो और कितना चाहिए वो भी बात हो जाएगी, और पहले ही टाइम मतलब रेट भी फिक्स कर लिया जाएगा और एक मिनिमम रेट फिक्स कर लिया जाएगा, मैक्सिमम मिनिमम रेट फिक्स कर लिया जाएगा कि इस रेट से कम पे आपका सामान हम नहीं खरीदेंगे, मैक्सिमम जो हो जाए, और आपको कुछ एडवांस दे दिया जाए या फिर फार, फार्म्स मैकेनाइजेशंस भी प्रोवाइड करवाया जाए, फिर उनके थ्रू जो भी मदद मिल सके आपके फा, फा, मतलब फार्मिंग में या फिर आपके जो खेती कर रहे हैं उस खेती करने में, तो मदद भी करेंगे। और फाइनली आपको सामान उनके यहाँ बेचना होगा और एक पेपर फॉर्मेट्स में कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा, जो कि मतलब लीगल वे में एक तरह से एफिडेविट कहते हैं ना, एक कागज़ या फिर एक तरह से कहते हैं मतलब पेपर बेस्ड सब काम होगा फ्रेंड्स। ओके, इस प्रकार का काम किया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे। अब देखो इससे तो फायदा होगा ना, इससे फायदा होगा ना किसान को कि किसान को अब मतलब ऋण नहीं लेना पड़ेगा, डेट के चक्कर में नहीं फंसना पड़ेगा, मनी लेंडर के चक्कर में कम फंसना पड़ेगा। किसान चाहे तो पहले से कॉन्ट्रैक्ट कर ले, किसान चाहे तो फिर एक तरह से डिजिटल ट्रेडिंग ट्रेडिंग कर सकता है। अब इंडिया का किसान अमेरिका को आलू बेच सकता है, अमेरिका का किसान इंडिया को आलू बेच सकता है। अब मतलब इस प्रकार का काम हो सकता है। अगर कोई उत्तर प्रदेश में आलू लगा रहा है तो चाहे तो राजस्थान के किसान मतलब राजस्थान में या फिर मुंबई में बेच सकता है। तो इस प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट फार्मर फार्मिंग से इस प्रकार की फायदा होने वाला था फ्रेंड्स। ओके, अब आ, आगे देखते हैं फ्रेंड्स, आगे क्या है। हाँ, आगे भी इंटेंडेड बेनिफिट्स है, इस बेनिफिट्स में देखते हैं फ्रेंड्स। अब ये कह रहा है कि it enable private players in in investment in warehousing. अब देखिए फ्रेंड्स, जो सरकार तो वेयर हाउसिंग का जो निर्माण करवाएगा वो तो लिमिटेड, या फिर मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर्स का जो निर्माण करवाएगा वो तो लिमिटेड इंफ्रास्ट्रक्चर्स होता है ना फ्रेंड्स। क्योंकि आप देखते हैं ना एफसीआई का गोदाम जो होता है, फिर एफसीआई का जो वेयर हाउसिंग है उसका छत फटा रहता है, गेहूँ सड़ रहा है, लोगों को खाने के लिए नहीं मिल रहा है। लेकिन वहाँ जाकर आप देखो ना उसका क्वालिटी क्या होता है गेहूँ का, या फिर उसे रख रखाव का क्या तरीका है। ऐसे पड़ा हुआ है दूर में, खाली पड़ा हुआ है, तिरपाल लगा दिया है, गेहूँ पे पानी बारिश पड़ रहा है, पता चले गेहूँ में ही मतलब पौधे जन्म जाते हैं। इस प्रकार का काम हो जाता है फ्रेंड्स। तो इस वजह से सरकार ने सोचा कि भाई प्राइवेट प्लेयर्स को इन्वॉल्व करवाता हूँ, प्राइवेट प्लेयर्स आएंगे और फिर वेयर हाउसिंग्स वगैरह क्रिएट करेंगे, जिसके थ्रू से मतलब जो स्टॉक पाइलिंग की जो समस्या है या फिर स्टॉक की समस्या आसान हो जाए, किसान चाहे तो स्टॉक कर सकते हैं। दूसरा चीज फ्रेंड्स, इसमें एक इंटेंडेड बेनिफिट यह था वन नेशन वन मार्केट, जो मतलब इंट्रा और इंटर स्टेट ट्रेड की बात हो रही थी, वो one nation one market agriculture की बात हो जाएगी कि अब कहीं का किसान कहीं भी कुछ सामान बेच सकता था। इस प्रकार की बातें हुई थी फ्रेंड्स। तो ये तो इंटेंडेड बेनिफिट्स था फ्रेंड्स, आप इसको देख लीजिएगा, ये बेनिफिट्स था इस बिल का। ओके, अब issue raised by farmers, farmers ने इतना इशूज क्यों बनाया है जब इतना अच्छा बेनिफिट्स है, तो फार्मर्स ने इतना हल्ला क्यों मचा रखा है, या फिर पूरे देश में किसान बिल के खिलाफ इतना ज़्यादा हल्ला क्यों हल्ला क्यों मचा हुआ है फ्रेंड्स। तो इस चीज़ को देखते हैं फ्रेंड्स, हल्ला मचने का क्या कारण है।
अब देखिए फ्रेंड्स, हल्ला मचने का एक ये कारण है कि फेडरल एंगल से देखा जा रहा है। क्या देखा जा रहा है? फेडरल एंगल से। अब फर्स्ट बिल में जो प्रोविजंस है फ्रेंड्स, जो फर्स्ट बिल में प्रोविजंस है, उस प्रोविजंस में फर्स्ट बिल को यहाँ देखिए friends, the provision in the first bill. अब फर्स्ट बिल क्या था फ्रेंड्स? फर्स्ट बिल को आप लोग याद कीजिए। फर्स्ट बिल ये था फ्रेंड्स, फर्स्ट बिल ये था कि the farmers produce trade and commerce. क्या था? फार्मर्स, क्या मैं सही बोल रहा हूँ फ्रेंड्स? फ्रेंड्स मैं सही बोल रहा हूँ, ध्यान से दे, दे, सुनना आप। The farmers produce trade and commerce, उसके बाद क्या था? प्रमोशन एंड फैसिलिटेशंस बिल 2020। क्या था? प्रमोशन एंड फैसिलिटेशंस बिल 2020। तो फ्रेंड्स ये जो फर्स्ट बिल में प्रोविजंस था वो unfettered, unfettered commerce and designated trade areas outside the APMC jurisdictions. ये, ये बता रहा, ये, ये फर्स्ट बिल में ये प्रावधान था फ्रेंड्स कि जो अनफेटर्ड कॉमर्स होगा एपीएमसी के बाहर जो ट्रेड करने का जो फैसिलिटी दिया गया है, जिस पे निरंकुश नहीं लगाया जाएगा, मतलब निरंकुशहीन एक तरह से कह सकते हैं, एपीएमसी मंडी के बाहर जो ट्रेड करने का काम मतलब फैसिलिटीज दिया गया है। अब उस पर इन लोगों को डाउट हो रहा है कि भैया अगर आप एपीएमसी के बाहर मुझे ट्रेड करने के लिए कह रहे हो, कह रहे हो, लेकिन अब उसके खिलाफ कोई लॉज तो होना चाहिए ना, प्रॉपर फ्रेंड्स, प्रॉपर लॉज तो होना चाहिए ना। तो इस वजह से इन लोगों को टेंशन हो, हो रहा है कि ऐसा कुछ अगर कहीं हो गया कि मतलब कह सकते हैं स, मतलब फेडरल एंगल में तो पहला नंबर तो ये बात हो गई कि एपीएमसी के बाहर इनको ट्रेड करने के लिए कह रहा है, और दूसरा फेडरल एंगल में ये बात है कि फ्रेंड्स जो ये एक मतलब कॉमर्स एंड ट्रेड जो होता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का, वो स्टेट सब्जेक्ट है। क्या है फ्रेंड्स? स्टेट सब्जेक्ट है। किसका सब्जेक्ट है? स्टेट सब्जेक्ट है। तो अब सेंटर तो लॉ नहीं बना सकता है ना उस पर, मतलब ठीक है कुछ प्रावधान है कि बनाया जा सकता है क्योंकि उसको कंकरेंट लिस्ट में उस क्लाउज को डाला गया। फ्रेंड्स ये बिल, बिल को जाकर डिटेल में पढ़ेंगे ना तो सेंटर जिस चीज़ पे लॉ बनाया ना उस चीज़ को कंकरेंट लिस्ट में डाल, डाला हुआ है, जिसपे कंकरेंट लिस्ट, देखिए तीन लिस्ट होता है ना, आपको पता होगा, स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट और सेंट्रल लिस्ट। अब सेंट्रल लिस्ट में तो सिर्फ सेंट्रल सरकारी रोल लॉ बनाई गई, स्टेट में स्टेट सरकार, और कंकरेंट में दोनों को लॉ बनाने की बातें होती है। तो एग्रीकल्चर तो स्टेट लिस्ट में है, लेकिन कॉमर्स एंड ट्रेडिंग का जो चीज़ है ना जिस पे सरकार ने लॉ बनाई है वो कंकरेंट लिस्ट में है। तो उसी वजह से सिर्फ उस प्रोविजन का जो आर्टिकल है वो कंकरेंट लिस्ट में है फ्रेंड्स। तो उस वजह से ये मतलब डाउट है कि भैया आप इस पे लॉ नहीं बना सकते थे, लेकिन आप लॉ क्यों बनाया। दूसरा चीज़ कि सेंट्रल गवर्नमेंट अब ये लॉ बनने के बाद स्टेट को ऑर्डर इशू करेगा रिगार्डिंग एग्रीकल्चर लॉ। क्या करेगा? स्टेट को ऑर्डर इशू करेगा रिगार्डिंग एग्रीकल्चर लॉ। तो ये दिक्कत है फ्रेंड्स, इस वजह से इन लोगों के ऑब्जेक्शंस हो रहा है। और दूसरा रीजन ये है कि फ्रेंड लैक ऑफ कंसल्टेशंस। दूसरा रीजन क्या है? लैक ऑफ कंसल्टेशंस। अब कह रहा है कि बिल को प्रॉपर कंसल्टेशंस के अलावा ही पास कर दिया गया, विदाउट प्रॉपर कंसल्टेशंस। अब क्या जरूरी था जल्दी जल्दी में, ठीक है ऑडियंसेज आया था तो आप जल्दी जल्दी में क्यों पास करवाया? आप कमिटी के पास रेफर करते, फार्मर्स यूनियन से सजेशंस लेते, तो इस वजह से ना, ना, ना ये कमी बिल को कमिटी के पास रेफर किए, ना किसी से सजेशंस मांगे, क्योंकि इतना बड़ा रिफॉर्म्स हो रहा था एग्रीकल्चर में, तो इसको सजेशन तो मांगना चाहिए, ऐसा किसान लोगों का कहना है, फार्म्स लीडर का कहना है। जिस वजह से इन लोगों को मिसट्रस्ट क्रिएट हो गया है, इस जिस वजह से इन लोगों के बीच में मिसट्रस्ट क्रिएट हो गया है, और ये लोग सोच रहे हैं कि भैया जो अब ट्रेडिंग करना है आउटसाइड एपीएमसी, अब क्या कह रहे हैं, जो एपीएमसी के बाहर जो ट्रेडिंग करने का उनको ऑर्डर मिला है, अब उसमें उन लोगों को टेंशन ये है कि ऐसा ना कहीं हो कि अगर हम एपीएमसी से बाहर ट्रेड करना शुरू करें तो जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है एमएसपी, क्या है एमएसपी, वो खत्म कर दे और एपीएमसी को खत्म कर दे। क्या खत्म कर दे? उसको खत्म कर दे और एपीएमसी को खत्म कर दे। तो इस वजह से ये लोग डरे हुए हैं कि नहीं भैया मुझे ये काम नहीं होगा। दूसरा चीज ये, ये है कि friends, absence of any regulation in non APMC mandis. अब जो एपीएमसी, जो एपीएमसी के अलावा जहां मतलब फार्मर्स को अपना प्रोड्यूस बेचने का हक है फ्रेंड्स, या फिर जहां फार्मर्स को प्रोड्यूस बेचने का बातें कहा गया है कि आप चलो कि ठीक है एपीएमसी के अलावा भी आप अपना फसल या फिर प्रोड्यूस बेच सकते हैं, उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि कोई रेगुलेशन नहीं है। अब कोई आदमी जाकर मतलब ऐसे ही बिना रेगुलेशंस या फिर विदाउट रेगुलेशंस के साथ कैसे कोई कॉर्पोरेट के साथ डील करेगा? अब कोई प्रॉपर रेगुलेशंस होना चाहिए ना। ऐसे में तो कोई भी जाकर मतलब कोई कॉर्पोरेट से जाकर वहाँ अपना बिजनेस शुरू कर देगा और कोई मतलब कोई रेगुलेशंस नहीं है, तो किसान को चाहेगा तो मन चाहे दाम पे ले लेगा अपने फ़ायदा के लिए, अपने प्रॉफिट्स के लिए, वो किसान को एक्सप्लॉइट भी कर सकता है। ओके फ्रेंड्स, वो किसान को एक्सप्लॉइट भी कर सकता है। इसीलिए कह रहा है कि जो नन, नन एपीएमसी मंडी का जो प्रोड्यूस बेचने का चीज़ है उसको आप रेगुलाइज कीजिए। एटलीस्ट कौन वहाँ जाए, को किसके यहाँ फसल बेचना है और किन आदमी को फिर से लाइसेंस दिया जाएगा, एटलीस्ट उसको रेगुलाइज कीजिए ताकि हम फसल बेच सकें। ओके फ्रेंड्स, अब दूसरा चीज़ है कि नन फेवरेबल मार्केट कंडीशंस। अब ये है कि फ्रेंड्स जो अभी मार्केट की कंडीशंस है या फिर किसान का जो कंडीशंस है वो थोड़ा सा नन फेवरेबल है। नन फेवरेबल क्या है, अभी input in sorry rising input cost, जो इनपुट कॉस्ट है फ्रेंड्स वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया है। अब किसान को खेती करने में बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, बीज का महंगाई बढ़ गई है, फर्टिलाइजर्स का महंगाई बढ़ गई है, लेबर कॉस्ट ज़्यादा लग जाता है, फार्म में जो मैकेनाइजेशन ट्रैक्टर हो या फिर कोई भी सामान हो उस पर उस उन सब चीज़ों पे ज़्यादा हो गया। और उसके तरह मतलब उस वजह से जितना खर्च हो रहा है ना, वो ये सोच रहे हैं कि जितना ज़्यादा खर्च हो रहा है और अगर सरकार एपीएमसी को हटाती है या फिर मैं बाहर फसल बेचूंगा तो उसके अनुसार मुझे फिर रिम्यूनरेटिव प्राइस नहीं मिल पाएगा। ओके, मुझे फिर वो जो मतलब जो नन एपीएमसी मंडीज वाला आदमी है या फिर जिसके यहाँ मैं फसल बेचूंगा वो मुझे नन मतलब ठीक प्राइस नहीं दे पाएंगे सामान का, जिसकी वजह से मुझे दिक्कत हो जाएगा। और एक चीज़ ये है कि इसी वजह से इसी वजह से बिहार ने, आपको पता होगा 2006 में, जो आदमी बिहार से बिलोंग करते हैं उनको ये पता होगा, या फिर जो फार्म्स लोग पढ़ रहे हैं एपीएमसी की बात अभी चल रही है तो ये बात तो न्यूज़ में भी थी कि 2006 में ही बिहार ने एपीएमसी को ख़त्म कर दिया। क्या कर दिया? बिहार ने 2006 में ही एपीएमसी को ख़त्म कर दिया। अब बिहार में 2006 में एपीएमसी खत्म हुआ फ्रेंड्स, तो आप लोगों को पता होगा इस बार अभी मक्के का जो एपीएम एमएसपी जो था फ्रेंड्स 1800 कुछ था, क्या था शायद 1860 या फिर कुछ था, I don't know friends, आप याद नहीं एग्जैक्टली। तो लेकिन बिहार में मक्के का रेट क्या था प्रेजेंटली, जब मक्के का सीजन था तो बिहार में मक्के का रेट फ्रेंड्स 1100 कुछ रुपया में मक्के बेच रहा बिक रहा था। अब ये नन नन एपीएमसी के अंदर आप 1100 में मक्के बेच रहा है और एपीएमसी का चार्ज क्या था, एमएसपी मक्के पे क्या मिल रहा था 1800 कुछ। तो इस वजह से ये लोग डरते हैं कि कहीं हम लोगों का भी हाल ये ऐसा ना हो जाए। और मैक्सिमम ये जो फार्म प्रोटेस्ट कर रहे हैं हरियाणा, पंजाब या वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में, तो क्योंकि मैक्सिमम एपीएमसी सिस्टम अभी वही है, मैक्सिमम एपीएमसी सिस्टम वही है, वही मैक्सिमम फसल को एपीएमसी मंडी में बेचा जाता है, वहीं के किसान को मैक्सिमम एमएसपी मिलता है। ओके फ्रेंड्स, वही किसान मैक्सिमम एपीएमसी सॉरी एमएसपी का फायदा उठा पाते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो किसान के द्वारा जो इश्यूज रेज था वो था। अब आगे देखते हैं आगे क्या है फ्रेंड्स। आगे है वे फॉरवर्ड कि किसान को क्या करना चाहिए था, मतलब सरकार को क्या करना चाहिए, फिर किसान को क्या करना चाहिए। सरकार को करना चाहिए कि जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर है वो थोड़ा उसको इंप्रूव करे। क्या करे, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करे ताकि किसान को परेशानी ना हो। जैसे कि अब एपीएमसी मार्केट सिस्टम जो है फ्रेंड्स वो उनको एक्सपेंशन करे, उस, उसको थोड़ा बढ़ाए, मतलब ऐसा है कि कहीं है कहीं नहीं है, तो एटलीस्ट हर एक डिस्ट्रिक्ट में इसका प्रावधान कर दे कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में एपीएमसी मंडी होना चाहिए। उसके बाद ये है कि मतलब ऐसा कह रहा है कि फिर जो ट्रेड कार्टल्स जो बनते हैं, ट्रेड कार्टल्स जो बना लेते हैं, अब कार्टल्स ट्रेड कार्टल्स मतलब बहुत सारे आढ़ती मिलकर या फिर बहुत सारे व्यापारी मिलकर मतलब एक मोनोपोली बनाकर फ्रेंड्स और प्राइस फिक्स कर देते हैं किसी सामान का कि प्राइस इतना ही रहेगा, इससे ज़्यादा प्राइस नहीं लेंगे। फिर सभी आपस में एक तरह से संगठन बना लेते हैं या फिर मोनोपोली कर लेते हैं किसी प्राइस पे कि इससे ज़्यादा हम प्राइस को फिक्स नहीं करेंगे और आप मजबूरी में किसान को सामान बेचना पड़ेगा। तो उस प्रकार के जो ये ट्रेड कार्टेल्स बनता है उस कार्टेल्स को ख़त्म करवाए। उसके बाद किसान को थोड़ा रोड की व्यवस्था बढ़िया करवाए, लॉजिस्टिक स्किल्स को थोड़ा अपग्रेड करे, रियल टाइम इंफॉर्मेशंस दे, क्योंकि अभी भी किसी को पता नहीं है ना। अभी गांव में तो बहुत ऐसे किसान हैं जिनको पता ही नहीं है एमएसपी क्या होता है, एपीएमसी क्या होता है, सरकार एमएसपी भी सामान खरीदती है। नहीं विश्वास करते ना तो आप उन स्टेट में चले जाओ ना, बिहार में, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में, वेस्ट बंगाल में, छोटे छोटे किसान से पूछो ना, उनको पता ही नहीं है एमएसपी क्या होता है। लिटरली बता रहा हूँ मैं, झूठ नहीं कह रहा हूँ, सही कह रहा हूँ। नहीं पता है उनको एमएसपी क्या होता है, क्योंकि वो कभी जाते ही नहीं है एपीएमसी मंडी। वो घर के पास कोई व्यापारी है उसको सामान बेच देते हैं, क्योंकि उनके पास उतना मतलब फसल ही नहीं हो पाता या फिर क्रॉप्स ही नहीं हो पाता है।
दूसरा वे फॉर्मेट में बात ये करी की गई है फ्रेंड्स, जो एम्पावरिंग स्टेट फार्मर कमीशन है उनका भी कहना ये था कि मतलब सेंट्रलाइजेशंस के अलावा, मतलब जो ये फार्म्स एग्रीकल्चर सेंट्रलाइजेशंस है वो ऐसा उनका कहना ये था, जो national national commission for farmers था उनका रिकमेंडेशन ये था कि स्टेट फार्मर कमीशंस के अंदर इन सब चीज़ों को एम्पावर करने की बातें रहने दीजिए। क्या मतलब ये जो एम्पावरिंग स्टेट फार्मर कमीशंस था उनको स्टेट पे छोड़ दीजिए कि वो कैसे उनको रिस्पॉन्स करते हैं, एग्रीकल्चर्स को कैसे मैनेज करते हैं, इस प्रकार की बातें कही गई थी। दूसरा कंसेंसस बिल्डिंग फ्रेंड्स, सरकार को चाहिए कि किसान से टॉक करे, किसान को टेबल पे लेकर आए, जो कि अभी चल भी रही है। फाइनली अभी ये न्यूज़ थोड़ा पुराना है लेकिन अभी तो ऐसी बात चल रही है, लेकिन अभी भी कंसेंसस बनने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा ना कि कल ही मतलब ऐसा न्यूज़ में था कि अठारह महीना का प्रपोजल दिया गया लेकिन किसान यूनियन ने रिजेक्ट कर दिया। तो उधर से जो नरेंद्र सिंह तोमर जी है उनका भी कहना है कि चलो ठीक है आपने रिजेक्ट कर दिया है तो अब फर्दर कोई टॉक भी नहीं हो सकता है और अब बिल तो रिपील होना ही नहीं है। तो इस प्रकार की कंसेंसस को लेकर आना था, किसान को किसी तरह मनाना था फ्रेंड्स, जो हो नहीं पाया। अब देखिए फाइनली कंक्लूजन में देखते हैं फ्रेंड्स कि किसान जो है ना फ्रेंड्स, एक तरह से without strong institutional arrangement free market में हार्म ऑर्गेनाइज्ड स्मॉल फार्मर्स। अब ये कह रहा है कि एक इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स करो आप, स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स बनाओ जिस वजह से जो स्मॉल ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड फार्मर्स है उसको हार्म ना करे, क्योंकि ये वही फार्मर्स हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये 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 वही फार्मर्स है जो पेंडेमिक, कोविड जैसे पेंडेमिक में जो हर एक आदमी, हर एक तबके के लोग अपने घर में बैठे हुए थे, लेकिन ये खेत पे खेत पे गेहूं काट के, धान काट के और हर एक आदमी का पेट भरने का काम किया फ्रेंड्स। तो ये वही किसान है फ्रेंड्स जो हम लोगों को रोटी खिलाते हैं, हम लोग पढ़ाई करते हैं तो ये रोटी खिलाते हैं फ्रेंड्स। तो इन लोगों के को मतलब इस प्रकार से नहीं दबाना चाहिए, यही कंक्लूजन्स में कहा गया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज के जो करंट अफेयर्स का डिस्कशंस था ये यहीं पे ख़त्म होता है। ये टॉपिक मेरे तरफ से कंप्लीट हो गया। अगर मैं कुछ छोड़ रहा हूँ तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट में मेंशन कीजिए और आगे इसको मैं कंटिन्यू करके रह, करते रहूँगा, सारे करेंट्स के टॉपिक करवाऊंगा। आप लोग करेंट्स में मेंशन कीजिए और थोड़ा मुझे मोटिवेशंस कीजिए, थोड़ा मोटिवेट कीजिए, थोड़ा अप्रेज कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलेगा फ्रेंड्स। और दूसरी बात फ्रेंड्स, थोड़ा चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कीजिए, सब्सक्राइबर बहुत ही कम है जिसकी वजह से मोटिवेशंस नहीं मिल रहा है फ्रेंड्स, लाइक्स नहीं आते हैं, व्यूज़ कम आते हैं। थोड़ा इन सब चीज़ों को भी थोड़ा कीजिए, चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, थोड़ा प्रमोट कीजिए, जिसकी वजह से मैं कुछ मांगता नहीं हूँ। बस फ्रेंड्स आपका कुछ नहीं जाएगा, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नेट तो उतना ही लगेगा, और ना चाहे तो नोटिफिकेशन मत ऑन करना, कोई दिक्कत नहीं, आपको पता नहीं चलेगा मैं क्या भेज रहा हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स वीडियो देने देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।